नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके इस YouTube channel diversion mentor में। और आज की इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करने जा रहे हैं एक बेहतरीन टॉपिक। हालांकि इस टॉपिक को हम एज अ यूनिट वाइज करवा रहे हैं क्योंकि ये जो है ये सिलेबस प्लान नंबर प्लान सन 2017 से वैलिड है और इस वीडियोस की जो कंटेंट का जो राइट है वो डाइवर्जन मेंटर के पास सुरक्षित है। अतः यदि आप चाहते हैं कि पीडीएफ को पाना तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर मैं दूसरी बात करूं तो यदि आप चाहते हैं कि आप इस चैनल के संग जुड़े रहें तो यदि आप नए यूज़र हैं तो आप रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाइए और हमारे साथ इस सफ़र में जुड़ जाइए, क्योंकि यह जो वीडियो है वो सन 2024 का पहला वीडियो है और इस वीडियो की शुरुआत हम आपकी खुशखबरी के साथ करना चाहते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप इस खुशखबरी को भी सुनें और आगे बढ़ें इस सफ़र में। तो हमारे जो 2023 वर्ष ने काफ़ी अच्छा रिस्पांस हमें दिया है, हमारे चैनल को लगभग लगभग एक सौ तेरह नए सब्सक्राइबर्स को जोड़ा है। उसके लिए इस साल का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और नए साल में नए कीर्तिमान स्थापित करेंगे इसी उम्मीद के साथ हम आपसे जुड़ेंगे। और हमारे लगभग लगभग वीडियोस जो है वो 19,300 बार देखी गई हैं और जो हमने अपलोड इस वर्ष किए यानी 2023 के अंदर किए गए वो हमने अट्ठावन अपलोड्स किए हैं, जिन पर आपने लगभग लगभग 1155 लाइक्स के साथ अपना प्यार दिखाया है। और हाँ, 26 बार आपने कमेंट्स किए हैं और दो सौ उनतालीस बार आपने इस वीडियोस को शेयर किया है। तो इसके लिए भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद के पात्र है आप सभी कि आप सभी हमें इतना सहयोग करते हैं कि हमें मोटिवेट करने में आप पूरी पूरी मदद कर रहे हैं। इसीलिए हम ज्योग्राफी की वीडियोस को लाने से परहेज नहीं करते। पुराने वर्ष की किताब को चलिए बंद करते हैं और 2024 के अध्याय को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आज की वीडियो के साथ, और खुशियों की कलम उठाएंगे और हर पल को हंसते रंगते जाएंगे। सफल होने के तीन नियम हैं। हमें खुद से वादा करना होगा, मेहनत को ज्यादा करना होगा और अपना इरादा मजबूत रखना होगा। तो मैं हूं इस चैनल का होस्ट और आपका दोस्त। यदि आपने वर्ल्ड इकोनॉमिक्स की वीडियोस नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां पर से जाकर देख सकते हैं। और आप हमें जानते ही होंगे, मैं इस चैनल का होस्ट और आपका दोस्त। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमारे जो Energy Resources आते हैं उन्हें हम समझेंगे आज की इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करने जा रहे हैं एक बेहतरीन टॉपिक जो कि है Energy Resources. Energy Resources वे संसाधन होते हैं जिनकी सहायता से हमें क्या मिलता है, हाँ जी, एक सेकंड, चलिए, जिनकी सहायता से, इसमें थोड़ा टेक्निकल फॉल्ट है, हम इसको ऐसे ही रखेंगे। तो इसके अंदर क्या होता है कि जैसे एनर्जी, यानी जिन रिसोर्सेज की सहायता से हमें एनर्जी मिलती है उन्हें हम Energy Resources कहते हैं। चाहे वो उन्हें जलाकर हमें एनर्जी प्राप्त करनी हो या फिर भाप के तरीके तरीके से कहीं ना कहीं हमें एनर्जी प्राप्त करनी होती है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात कर लेते हैं कि हम, हम क्योंकि ये जो पीडीएफ है हमारे पास ये दोनों माध्यमों में मौजूद है। आप चाहे जिस आपकी कंपैक्टिबिलिटी के लिए हमने दोनों माध्यम के अंदर इस पीडीएफ को बनाया है, और आप इस वीडियो को चाहे तो आप एज अ वीडियो लेक्चर भी कंसर्न कर सकते हैं, और यदि आप चाहते हैं कि इन नोट्स को आप एज अ यूज़ कर सके अच्छे तरीके से, तो आपको बस इतना करना है कि आप इन नोट्स को आप मेरे लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा ड्राइव का, वहाँ से आप इसे अच्छे से डाउनलोड करके रीड आउट कीजिए, नोट्स बनाइए, कुछ भी कीजिए, वो आपके लिए कॉपीराइट फ्री होगा। ठीक है। ऊर्जा को एक शक्ति संसाधन और कार्य की करने की क्षमता के रूप में समझा जाता है। ठीक है। इसके जो कई कई मौजूद रूप है, जैसे गतिज ऊर्जा, संभावित ताप, यांत्रिक, विद्युत, रसायन, जल, परमाणु, भूतापीय आदि है। <clears throat> देखिए इसके अंदर जैसे गतिज क्या होता है, जैसे हमें गति करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ठीक है। फिर क्या होता है संभावित तापीय, यानी हमें टेम्परेचर की संभावना पता होनी चाहिए कि इस टेम्परेचर पर यदि हम किसी भी मटेरियल को गर्म करते हैं तो उससे हमें हीट जनरेट होती है, राइट। और हीट जनरेट होगी तो हमें उससे एनर्जी प्राप्त होगी। फिर यंत्र, यानी यंत्र से हमें ऊर्जा मिलती है, जैसे टरबाइन चलाते हैं, पानी डालकर हम टरबाइन चलाएंगे तो वो यांत्रिक ऊर्जा हो गई। अच्छा, वो यंत्र की सहायता से उस ऊर्जा को हमें बिजली के रूप में परिवर्तित किया जाता है। ठीक है। फिर इसके बाद बात आती है जल। जल तो हमें बहुत, जल विद्युत जिसे हाइड्रो एनर्जी कहते हैं, उसमें बहुत सहायता करता है। परमाणु न्यूक्लियर एनर्जी में भी बहुत सहायता करता है। ठीक है। फिर बात कर लेते हैं हम वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन में ऊर्जा प्राथमिक इनपुट है। ठीक है। और ऊर्जा की उपलब्धता जितनी नियमित और प्रचुर होगी, आर्थिक समृद्धि का मार्ग उतना ही सुगम होगा। देखिए इस लाइन को समझने के लिए आपको बहुत ही आसान सी लाइन है ये। ऊर्जा की उपलब्धता जितनी नियमित और प्रचुर होगी, नियमित यानी रेगुलर होगी, ठीक है, और दूसरी क्या प्रचुर यानी वो जो उसका स्टॉक है वो हमारे पास काफ़ी अधिक मात्रा में होगा, तो आर्थिक समृद्धि का जो मार्ग है वो काफ़ी सरलतापूर्वक मतलब सरलतापूर्ण होगा। ठीक है। हाल के दिनों में शहरीकरण और औद्योगिकरण की वृद्धि के साथ साथ ऊर्जा संसाधनों की भी भूमिका काफ़ी बढ़ गई है। बिल्कुल सही कहा है इस पॉइंट्स के अंदर। इसे पारंपरिक और गैर पारंपरिक स्रोत के रूप में भी जाना जाता है। देखिए पारंपरिक स्रोत, पारंपरिक स्रोत क्या है, जो हम पुराने समय से यूज करते आ रहे हैं, राइट। और गैर पारंपरिक स्रोत क्या है, जो हम जिसे हम रिन्यूएबल एनर्जी भी कह सकते हैं। ट्रेडिशनल सोर्सेज क्या होते हैं, जैसे कोयला, पेट्रोलियम, ये हमारे ट्रेडिशनल है, एक ट्रेड ट्रेडिशन बनी हुई है। हम इन प्रोडक्ट्स को, सॉरी रिसोर्सेज को हमें यूज़ करना है। दूसरी बात आती है जब हमें जैसे सौर ऊर्जा हो गई, पवन ऊर्जा हो गई, ये अभी हमें यूज़ करने से क्योंकि कतराती है। हालांकि सरकार इस पर अभी भी पूरा जोर दे रही है। आप सभी एज अ ऑप्शन के तौर पर, क्योंकि सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा जितनी सस्ती है उतनी ही आपके लिए फ़ायदेमंद भी साबित हो सकती है। सबसे पहले जान लेते हैं कन्वेक्शनल सोर्सेज। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत प्राकृतिक ऊर्जा संसाधन के रूप हैं जिनका नियमित रूप से कई वर्षों तक प्रयोग किया जाता है और जैसे गर्मी, प्रकाश, भोजन, बिजली पैदा करना ईंधन के रूप में स्वीकार किया जा सकता है। नॉन कन्वेक्शनल सोर्सेज के अंदर आते हैं हमारे गैर पारंपरिक स्रोत, वे ऊर्जा स्रोत है जिनका प्रयोग आधुनिक प्रौद्योगिकी प्रगति के कारण होता है। इसमें पारंपरिक ईंधन को सामान्य उपयोग की बजाय इसका प्रयोग किया जाता है। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं कोयला के बारे में। तो इन मोटे-मोटे तौर पर यह वीडियो होगा डीपली, क्योंकि हाँ जी, तो इस वीडियोस के अंदर हम जानेंगे कि कोयला क्या है, एक ज्वलनशील पदार्थ है। इसे हम क्या कहते हैं, ब्लैक गोल्ड भी इसे कहा जाता है, काला सोना भी इसे कहा जाता है, ठीक है। फिर यह अवसादी चट्टानों के रूप में पाया जाता है, ठीक। और इसका जो प्रमुख रूप है वो हाइड्रोकार्बन से बना है, क्योंकि यह प्रकाश और गर्मी की उत्सर्जन एनर्जी प्राप्त होती है। इसमें अलग-अलग अनुपात में अस्थिर पदार्थ, नमी और राख शामिल हैं। फिर इसमें बात आती है जो हमारे नए उसके बारे में। कोयले में दहनशील पदार्थ में कार्बन और हाइड्रोजन की मात्रा होती है, ठीक है। मृत पौधे और जीवाश्म से यह प्राप्त होता है। विद्युत उत्पादन में यह रीढ़ की हड्डी का काम करता है। क्या करता है? रीढ़ की, यानी backbone of the electricity production, right. इसका आप ध्यान रखिए, ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार छोटे क्वेश्चंस के अंदर आप सभी से पूछा जा सकता है, ठीक है। फिर हम बात कर लेते हैं कोयला की उत्पत्ति, <coughs> सॉरी, जिसमें सामग्री संचय, अपघटन यानी डिकम्पोजिशन, क्योंकि कोयले का ओरिजिन है वो इन सभी, एक सेकंड, हाँ जी, इन सभी दौर से होकर गुजरकर जब कोयले का निर्माण होता है, जिसमें हमारे हीट एंड प्रेशर, यानी हीट भी होनी चाहिए और प्रेशर भी पड़ता है, राइट। और फिर उसके मिनरलाइजेशन होता है यानी खनिजीकरण, और फिर क्या आता है हमारा इसके अंदर आता है हमारा जियोलॉजिकल प्रोसेस। ठीक, वेराइटीज ऑफ कोल यानी कोयले के प्रकार हम जानेंगे। इसको हम हिंदी में भी समझना चाहेंगे क्योंकि हिंदी पर हमारी जो है वो हमारा विभाग ही हिंदी है, माध्यम हुआ। सबसे पहले एंथ्रासाइट कोयला, बिटुमिनस, फिर लिग्नाइट और पीट कोयला। आज हम इन कोयले के बारे में जानेंगे, राइट। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं एंथ्रासाइट कोयला के बारे में। एंथ्रासाइट कोयला क्या होता है कि वो काफ़ी कठोर और सघन होता है, लोह यौगिकों की और नमी से अपेक्षा मुक्त होता है, यानी जिसमें जितनी नमी कम होगी दहन करने के दौरान, यानी जब इसे हम जलाते हैं तो वो उसमें काफ़ी कम धुआं छोड़ता है। ठीक है, जेट जेट ब्लैक कलर का होता है और चमकदार और बेहतरीन बनावट होती है। फिर इसकी जो जब हम इसे जलाते हैं तो नीले रंग की लौ पैदा होती है और हाँ, इसमें कोई धुआं नहीं होता है। संयुक्त राज्य अमेरिका और पूर्वी पेंसिल्वेनिया में इसके काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यह पाया जाता है। ठीक है जी। अरे आप तो शेयर नहीं करते इस वीडियो को, तो जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए इस वीडियो को। ठीक है, फिर बात आती है बिटुमिनस कोयला। बिटुमिनस आपने एक जगह और सुना होगा, वो सड़क निर्माण में एक होता है तारकोल, जिसको दूसरे शब्दों में बिटुमिनस भी कहते हैं। ठीक है, तो इसमें कुछ एक मात्रा उसकी भी डाली जाती है, कोयले की भी, जिसका आगे जानते हैं। यह काला और चमकदार होता है, इसमें नमी की मात्रा क्या होती है जी, बहुत कम होती है। ठीक है, और कार्बन की मात्रा जो है वो लगभग लगभग इसमें 50 से 80% पाई जाती है। सर्वाधिक व्यापक रूप में इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है। अच्छा, इसका नाम गर्म करने के बाद निकलने वाले बिटुमेन नामक प्रोडक्ट से निकला है। जब कोयले को गर्म किया जाता है बिटुमिनस के ना, ना कोयले को, तो इसको जब गर्म करने पर जो ये टार निकलता है, जिसे तारकोल कहते हैं या फिर बिटुमेन बिटुमिनस भी कहते हैं, इसका नामकरण भी उसी शब्द से हुआ है। ठीक है, इसका प्रयोग कोक और गैस उत्पादन के रूप में किया जाता है। अच्छा, पूर्व जो आ, इसके प्रमुख निक्षेप कहाँ पाए जाते हैं? एलिप्शियन पठार के पास पास। लिग्नाइट कोयले को हम जानते हैं, इसे भूरा कोयला भी कहा जाता है और इसमें नमी ज़्यादा होने के कारण इसमें कार्बन की मात्रा घटकर 40 से 55% के बीच पाई जाती है। यह लोएस्ट क्वालिटी का यानी निम्न स्तर का कोयला पाया जाता है।
रंग गहरे काले से काले भूरे के बीच में होता है, ठीक है जी। इसके विशिष्ट गुण एक्सपोजर पर विघटित होने के यहाँ स्वतः संपूर्णतः दहन के लिए उत्तरदायी बनाते हैं। रेशेदार तथा कभी-कभी ये लकड़ीदार भी होता है। पीट कोयला को हम समझेंगे। पीट कोयला जो है वो लकड़ी से कोयला बनने की फर्स्ट स्टेज का होता है। यह ईंधन कैसा माना जाता है? भारी होता है, वजन जो है इसका काफी भारी होता है और कार्बन की मात्रा 40% या इससे कम भी हो सकती है। पर्याप्त अस्थिर पदार्थ, ढेर सारी नमी होती है, कम गर्मी और अधिक धुआं छोड़ने के कारण यह बहुत सारी राख भी छोड़ता है। ब्रिकेटिंग के दौरान इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में परिवर्तित किया जाता है। अब बात कर लेते हैं जी प्रोडक्शन की। प्रोडक्शन के अंदर इसके कैसे हमें इसकी जो माइंस होती हैं उनको हमें क्या करना पड़ता है, एक्सप्लोर करना पड़ता है, फिर हमें माइनिंग करनी पड़ती है। अच्छा, उसके माइनिंग के बाद फिर हमें इस मन में सवाल आता है इसकी ट्रांसपोर्टेशन का, फिर इसे प्रोसेस किया जाता है और इसे स्टोर किया जाता है। कंजप्शन और यूटिलाइजेशन, यानी दहन तो करना है यानी उसे हमें यूटिलाइज भी करना है। और अच्छा, जब हम यूज़ करते हैं तो हमें क्या है, पर्यावरण के बारे में भी विचार करना है, क्योंकि कोयला एक ऐसा मात्र है जिसकी वजह से, अच्छा, कोयला और पेट्रोल ट्रेडिशनल रिसोर्सेज होने के साथ साथ ये कहीं ना कहीं प्रदूषण को भी बढ़ाने में मदद करते हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस की वृद्धि होती है, राइट। चलिए उपयोग की बात करें तो इसके उपयोग आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। एक बार जल्दी जल्दी हम आपको बता देते हैं इसका प्रयोग सबसे पहले कहां पर होता है। हाँ जी, इसका प्रयोग विद्युत उत्पादन में होता है और दूसरा जो इसका उपयोग है वो औद्योगिक प्रक्रियाओं में होता है, क्योंकि यह उद्योग की रीढ़ की हड्डी भी माना जाता है, ठीक है। और आवासीय और वाणिज्य तापन भी होता है। भाप इंजन भी इससे चलते थे, अब नहीं चलते। No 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 no, steam engine अब आपको कहीं ना कहीं म्यूजियम्स में मिल लेंगे, बट हाँ। और रासायनिक उद्योग यानी केमिकल इंडस्ट्री में भी इसका यूज़ होता है, कार्बनाइजेशन में भी इसका उपयोग होता है और सक्रिय कार्बन में भी इसका उपयोग होता है। कोयला गैसीकरण के भी इसमें उपयोग होता है। घरेलू में भी, जैसे अंगीठी में अलाव जलाने के लिए इसका उपयोग होता है, या फिर आपने हलवाई की शॉप पे देखा होगा कि वो सबसे ज़्यादा इसको यूज़ में लाते हैं। फिर निर्यात व्यापार, ठीक है, अब सबसे बड़ा आपके मन में सवाल है और हमारे मन में भी है, आखिर इसकी मांग क्यों बढ़ रही है? क्योंकि बढ़ते इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से इसकी मांग बढ़ रही है। 2022 से 24 के दौरान अर्थव्यवस्था में अत्यधिक विस्तार होने के कारण क्या हुआ, जो सकल उत्पाद की वृद्धि दर है वो 7.4 रही। आंशिक यह कोयले से प्रेरित है। कोल इंडिया या फिर दूसरी जो है एनटीपीसी, आपने नाम सुना होगा एनटीपीसी का, जो जिसकी खदान जो है वो कहाँ पर मौजूद है, वो आपके मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले में है। जो कहाँ पर आता है, वो आता है मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ बेल्ट के अंदर। तो आगे इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करते रहेंगे। केंद्र सरकार ने निजी क्षेत्र के लिए कोयला खनन खोल दिया गया है। इसे अपने महत्वाकांक्षी कोयला क्षेत्र सुधारों में से एक बताया है। सरकार का अनुमान है कि यह कोयला उत्पादन दक्षता और प्रतिस्पर्धा लाएगा, निवेश और अच्छा इसका जो सेंटर है वो क्या है, अधिक से अधिक प्रॉफिट अर्न करना सरकार का, ठीक है। प्रॉफिट के लिए तो सरकार एफर्ट्स करती है। तो विश्व भर में कोयले का वितरण, तो विश्व भर में कोयले का वितरण साइबेरिया, रूस में सबसे ज़्यादा कोयला पाया जाता है। ग्रेट लेक्स और एपलाचियन क्षेत्र में भी इसके सबसे ज़्यादा उत्पाद पाए जाते हैं। रूहर और राइनलैंड में भी इसके सबसे ज़्यादा उत्पाद पाए जाते हैं, जो लौह भंडार में भी मदद करता है। इंग्लैंड को भी साउथ वेल या यॉर्कशायर, मैनचेस्टर, लिवरपूल जैसे जहाँ स्थानों पर इसका सबसे ज़्यादा उत्पादन पाया जाता है। फिर ब्राज़ील, दक्षिण अमेरिका में इसका कोयला उत्पादन पाया जाता है। चीन में निम्न स्तर की गुणवत्ता का कोयला पाया जाता है, अतः यह मेटलाइज ग्रेड कोयला आयात करता है। ठीक, यूएसए, अब बात कर लेते हैं जी हम यूएसए की, क्योंकि मेजर जो कोयला उत्पादन में है वो लगभग लगभग अपने वर्ष भर में 18% अपना कोयला उत्पादन करता है, जिसमें वह 37% जो है वो कोयला कहाँ पर यूज़ करता है, बिजली उत्पादन में। अच्छा, यहाँ पर जो है 25 राज्यों से जो है इसका खनन होता है, जिसमें व्योमिंग, वेस्ट वर्जिन वर्जीनिया और केंटकी, पेंसिल्वेनिया, टेक्सास, ये कुछ एक ऐसी जगह है जहाँ पर निम्न स्तर का कोयला पाया जाता है। प्रमुख क्षेत्र आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। ठीक, फिर उसके बाद बात करते हैं रशिया, जिसे पुराने समय में पहले इसे यूएसएसआर के नाम से जाना जाता था। अच्छा, यहाँ पर जो है रूस के अंदर सबसे दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है, जो दुनिया के लगभग लगभग अट्ठा उन्नीस प्रतिशत के आसपास है, और यहाँ पर लगभग कोयला उत्पादन है वो 173 बिलियन टन है।
और रूस के अधिकांश भाग जिसमें कुनेग्स और कास्क चीन बेसिन में यहाँ पर मौजूद हैं। इसके प्रमुख क्षेत्र आप टीवी अपने फ़ोन स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जिसके अंदर डोनेट्स बेसिन और यूराल क्षेत्र, मास्को तुला क्षेत्र, कारागांडा क्षेत्र, पिकोरा क्षेत्र और पूर्वी सुदूर पूर्व, उत्तरी साइबेरिया तथा ट्रांस बाइकाल, सुचान और सखालिन। ठीक है जी, अब बात कर लेते हैं चीन की। चीन जो है वो तीसरे स्थान पर आता है वर्ष भर में, सॉरी विश्व भर में, जिसका लगभग लगभग सबसे ज़्यादा कोयला उत्पादन करता है। लेकिन यह अपना सबसे ज़्यादा कोयला लगभग लगभग अड़सठ प्रतिशत वह अपने कहाँ पर यूज़ करता है, बिजली बनाने के लिए। ठीक है, और industry hugely depend on coal, ये हम सभी जानते हैं। ये मैप के द्वारा आपको यहाँ पर लोकेशंस दिखाई गई हैं, जहाँ पर सबसे ये आप यहाँ पर यूएसए देख पा रहे हैं, ये इंडिया के ऊपर यूएसए है, सॉरी रशिया, जिसमें डोनाक्स बेसिन, और ये चीन का क्षेत्र यहाँ पर दिखाया गया है, और इंडिया आप यहाँ पर सी, यहाँ पर ये इंडिया है। ठीक, इसके अंदर दिखाया गया है कि जी अपने पास कोल रिजर्व्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इसकी सहायता से दिखाया गया है। यूनाइटेड स्टेट्स, ये डेटा है, ठीक है, ये डेटा चेंज भी हो सकता है। अगर हम अपने इंडिया की बात करें, इसके अंदर अगर हम इंडिया की बात करें तो छत्तीसगढ़, ओडिशा और झारखंड में कोयले की कुछ कुछ खदानें पाई जाती हैं, जिसमें है आपकी डेल डेल्टनगंज, नॉर्थ करणपुरा, हुत्र और इसमें है चंद्रगढ़, रानीगंज जैसी खदान, कोयला खदानें पाई जाती हैं। ये आंध्र प्रदेश के अंदर हम दिखा रहे हैं क्योंकि इसके अंदर इंडियन ज्योग्राफी के भी आपके साथ के साथ इसके सिक्स जो छठा स्थान है वो रिजर्व के अंदर है। सात दशमलव सात प्रतिशत यह कोयला उत्पादन करता है और पाँचवें नंबर पर यह है प्रोडक्शन के मामले में है। ठीक है, मोस्ट the coal reserve है वो गोदावरी वैली यानी गोदावरी घाटी में पाई जाती हैं, जिसमें अब अद, आदिलाबाद, करीमनगर, वारंगल और ईस्ट गोदावरी, वेस्ट गोदावरी क्षेत्र पाए जाते हैं। ठीक है, फिर बात आती है महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र के पास तीन प्रतिशत कोयला रिजर्व्स हैं और ये सेवन परसेंट अपना प्रोडक्शन करता है। इसके अंदर कैंपटी कोलफील्ड जो कि नागपुर डिस्ट्रिक्ट में है। अच्छा, वन फील्ड जो है वो कहाँ पर है? वाह वाह मल, जस्ट अ सेकेंड। इसके अंदर हम देख पा रहे हैं जी मेजर कोल फील्ड जो है वो इंडिया की हैं, जिसके अंदर आप सभी को झारिया, बोकारो, रानीगंज, आईबी तलचेर, सिंगरेणी, लिग्नाइट, सॉरी ये लिग्नाइट जगह नहीं है, बाई टाइप राइटर चाहे तो ढंग से इन्हें टाइप कर लिया कर। चलिए आज के लिए वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।